हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों, पिछले ही लेक्चर में हम लोग ने एक बहुत बढ़िया सा पोएम पढ़ा, सबसे शॉर्टेस्ट पोएम था पूरे लेसन में, तो उसे पढ़कर आपको भी थोड़ी बहुत हंसी आई होगी। तो मतलब हम लोग ने सभी टाइप के चैप्टर पढ़ लिए दोस्तों। कहीं पे हम लोग ने किसी का इंट्रोडक्शन देखा, किसी का इंटरव्यू देखा, किसी की बायोग्राफी देखी, तो कहीं पे ह्यूमरस पोएम पढ़ा, कहीं पे मोटिवेशनल पोएम पढ़ा, कहीं पे प्रेयर टाइप पोएम पढ़ा। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एक नया टाइप जिसे कहते हैं BOOK REVIEW। आज हम लोग दोस्तों पढ़ेंगे BOOK REVIEW। ये OLD MAN AND THE SEA है जो 1952 में हेमिंगवे ने पब्लिश की थी। तो इसी बुक के बारे में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले थोड़ी सी उसमें कहानी दी गई है, फिर उसके बाद थोड़ा सा रिव्यू दिया गया है, ज़्यादा कुछ डिटेल में आपको नहीं दिया गया है। तो लेसन हम लोग शुरू करते हैं। An old and experienced Cuban fisherman has a run of terrible bad luck and is unable to catch any fish for 84 days. एक क्यूबन फिशरमैन था, मतलब ये क्यूबा का था, तो इसलिए यहाँ पे क्यूबन कहा गया है। जैसे इंडिया को इंडियन कहा जाता है, तो वैसे ही क्यूबा का क्यूबन। तो वहाँ के फिशरमैन था और इसका बैड लक बहुत बहुत बुरा चल रहा था, जिसके वजह से इसने चौरासी दिन से एक भी मछली नहीं पकड़ी थी। उसका young and devoted apprentice Manolin has been forced by his parents to start working with another fisherman. Apprentice मतलब दोस्तों वो होता है जो जैसे दूसरे के यहाँ काम सीखने के लिए जाता है। तो वैसे ही इस बूढ़े इंसान के पास एक मैनोलिन नाम का लड़का था, यंग था, जवान था, इनके पास काम सीखने के लिए आया था कि किस तरीके से फिशिंग करे। लेकिन जब चौरासी दिन तक वो मछली नहीं पकड़ पाया वो बूढ़ा आदमी, तो इसके पेरेंट्स ने कहा कि तुम उनका साथ छोड़ दो, कहीं और पे किसी और मछुआरे के साथ लग जाओ। Old man resolves to sail out further than all the fishermen and attempt to catch the really big fish. अभी बूढ़े आदमी का बैड लक बहुत ख़राब चल रहा था, तो उसे बहुत गुस्सा आया, तो इसीलिए वो दूसरे फिशरमैन से और आगे गया मछली पकड़ने के लिए, और इस बार उसे एक बहुत ही बड़ी मछली मिली। एट्टी फिफ्थ डे, मतलब पचासीवें दिन उसके हुक में फंसी एक मार्लिन। मार्लिन मतलब दोस्तों सबसे बड़ी मछली, बहुत ही स्ट्रांग थी और उसने तुरंत ही बोट को खींचना शुरू कर दिया जैसे ही इसने पकड़ा इस बूढ़े आदमी ने। OLD MAN AND THE SEA is the story of the old man struggle with the marlin and his later battle against shark. यहाँ पे आपका चैप्टर ख़त्म, मतलब इंट्रोडक्शन ख़त्म, चैप्टर तो अभी बाकी है। मतलब बुक में यही कहानी है, उसको समराइज़ करके बताया है कि ओल्ड मैन का जो स्ट्रगल है वही इस पोएम में लिखा गया है कि वो किस तरीके से मार्लिन को पकड़ने के लिए अपना पूरा स्ट्रगल करता है। मार्लिन अपने आप को बचाने के लिए खींच रही है और बूढ़ा आदमी भी अपने आप ही को बचा रहा है, क्योंकि अगर वो मछली नहीं पकड़ेगा तो उसका नसीब एकदम ख़राब हो जाएगा, उसके पास पैसे भी नहीं आएंगे। तो दोनों एक ही चीज़ के लिए बैटल कर रहे हैं। और उसके बाद ओल्ड मैन का सामना एक शार्क से भी होता है। तो बुक पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा तब। तो आगे बढ़ते हैं। सोशल हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट, अभी हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट के बारे में, मतलब हेमिंगवे की जो भी नॉवल रहती थी वो कैसी रहती थी, उनके फीचर्स के बारे में।
Hemingway's novel is based on real events and it also draws heavily on his own life. Hemingway जो भी लिखते थे वो सच्चाई घटना पर आधारित लिखते थे और अपने एक्सपीरियंस भी थोड़ा उसमें ऐड करते थे। He had experience of fishing in the Cuban water like the old man. He was also fan of foot baseball. Hemingway old man मतलब बेसबॉल का फ़ैन था और हेमिंगवे भी फ़ैन थे। तो इन्होंने देखा था फिशिंग करते हुए क्यूबन क्यूबन वाटर्स में, मतलब क्यूबा के वाटर्स में। तो इसीलिए इन्हें अप, इन्होंने अपना एक्सपीरियंस डालने के लिए ऐसी कहानी बनाई। उन्होंने रेड क्रॉस के लिए काम किया था पहले वर्ल्ड वॉर में और जिसके कारण वो श्रापनल से इंजर्ड हो गए थे। श्रापनल मतलब दोस्तों छोटा सा कोई भी पत्थर, छोटा सा पार्टिकल, जैसे बॉम्ब फेंकते हैं तो उसमें से जो छोटे छोटे सूट पार्टिकल्स निकलते हैं वो। When he was in Italy, Hemingway always talk about the need to struggle against defeat or death. Italy में थे तब उनको चोट लगी थी और हेमिंगवे हमेशा कैसी बातें करते थे, स्ट्रगल की बातें करते थे, हमेशा डिफीट डेथ को हराने के लिए बातें करते थे और उनको डिटर्मिनेशन था अपनी स्ट्रगल को जीतने के लिए, इसीलिए उन्होंने ओल्ड मैन को स्ट्रगल उसमें दिखाया है। ओल्ड मैन नॉवेल के अंत तक बहुत ही करीब था मौत के, लेकिन हमें मालूम है कि उसकी जो स्टोरी है वो सबके दिमाग में रह जाएगी क्योंकि उसने बहुत ही स्ट्रगल किया था उस मछली को पकड़ने के लिए। Ultimately his story become one of triumph because of the tale of his life will live on even after his death. क्योंकि उस वो कहानी मतलब जीत गई वो ट्रियम्फ, क्योंकि जो उसकी कहानी थी वो लोगों के दिमाग में उसके मरने के बाद भी रहेगी। नॉवेल पब्लिश हुई थी 1952 में जब लोग रिकवर कर रहे थे वर्ल्ड वॉर, जो दो वर्ल्ड वॉर हुए थे उसके डिस्ट्रक्शन से जब लोग रिकवर हो रहे थे उस समय। And this tale of endurance and ultimate triumph immediately struck a chord with the readers. और ये जब लोग पढ़ रहे थे तो उनके मन में एक मोटिवेशन आ रहा था कि हम लोग भी कुछ भी कर सकते हैं, हमारे पास भी डिटर्मिनेशन है। तो वही यहाँ पे लिखा गया है। राइटिंग स्टाइल कैसी थी हेमिंगवे की, देखते हैं। Hemingway's language is simple and pithy. He mostly write in short and straightforward sentences and practices an extreme economy in his use of words. Language simple रहता था, बच्चे बच्चे समझ सकते हैं। पिथी रहती थी, थोड़े बड़े बड़े लिखते थे और मतलब सेंटेंसेस थोड़े बड़े बड़े लिखते थे और वो ज़्यादातर लगातार लिखते ही जाते थे सेंटेंसेस को, ज़्यादा उसमें घुमाते फिराते नहीं थे, स्ट्रेट फॉरवर्ड सेंटेंसेस रहते थे और वर्ड्स बहुत यूज़ किया करते थे। वर्ड्स एक ही मीनिंग रहेगी पर डिफरेंट डिफरेंट वर्ड यूज़ करेंगे ये, जिसके कारण ये सिंप्लिसिटी डिसेप्टिव थी और रीडर जितनी बार इस बुक को पढ़ता था उतनी बार नए नए लेयर्स ऑफ मीनिंग वो समझ जाता था। जैसे अगर आपने पहली बार कोई बुक पढ़ी आपको नहीं समझ में आएगा, लेकिन वो एक इंप्रेशन छोड़ जाएगा, तो आप लोग सोचोगे कि क्या था उस बुक में। दूसरी बार रीड करोगे आधी स्टोरी समझ में आएगी, तीसरी बार रीड करोगे पूरी स्टोरी समझ में आएगी। तो वैसी इनकी नॉवेल हुआ करती थी। एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, जैसे हम लोग कोई गेम डाउनलोड करते हैं, पहली बार में गेम नहीं समझ में आया, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, हमने डिलीट कर दिया, लेकिन गेम का जो सीन था, जो देख कर लग रहा था, वो बहुत ही अच्छा लग रहा था, तो उसे दोबारा हम लोग इंस्टॉल कर, करेंगे। तो उसको देख के दोबारा जब हम लोग ने इंस्टॉल किया तो थोड़ा बहुत समझ में आया, तो हम लोग खेलने लगे। फिर दिमाग ख़राब हो गया क्योंकि समझ में नहीं आ रहा है आगे क्या करना है, फिर अनइंस्टॉल कर दिया, लेकिन फिर अच्छा लगा, फिर इंस्टॉल किया और अब के बाद पूरा समझ गए। तो वही इनके साथ भी होता था, वो न्यू लेयर्स ऑफ मीनिंग हमेशा फाइंड कर लेते थे जितनी बार इनकी नॉवल को पढ़ते थे।
अब माय थॉट्स, राइटर बता रहे हैं कि मेरे विचार क्या हैं इनकी बुक पे। I first read this novel years ago when I did not understand it all was left unimpressed. अब इन्होंने जब पहली बार नॉवेल को रीड किया तो इन्हें कुछ नहीं समझ में आया, इसलिए ये अनइम्प्रेस्ड रह गए, मज़ा नहीं आया बुक को पढ़ के। लेकिन एक अलग सी जो इमेज थी वो इनके दिमाग में फॉर्म रह गई। जैसे मैंने कहा कि गेम में कुछ अलग ही बात थी, वो दिमाग में रह जाती है, इसीलिए इन्होंने फिर से बुक पढ़ा। Recently I read this book again and was extremely moved. वो जो ओल्ड मैन और फिशिंग लाइन थी, वो जो सीन था वो उनके दिमाग में छप गया था, जिसके कारण इन्होंने दोबारा से बुक रीड की और अब की बार इन्होंने समझ लिया कि आखिर स्टोरी क्या है और उसमें लिखा क्या है। Formidable strength of the old man's character, the quiet devotion of the empathetic Manolin and the relationship between two are heart warming. मतलब किस तरीके से ओल्ड मैन अपना पूरा ताकत लगा रहा था और मैनोलिन भी अपना छोड़ना नहीं चाहता था, उसको पूरा अपना डिवोटी मानता था ओल्ड मैन को। वो इसे छोड़ना ही नहीं चाहता था कि मैं आप ही के साथ काम करूँगा, चाहे आपको फ़िश मिले, चाहे आपका बैड लक कितना भी ख़राब हो। और वो रिलेशन हार्ट वार्मिंग है। Hemingway's description of the sea and the creatures of water are beautiful. उन्होंने जैसे वाटर और क्रिएचर्स को डिस्क्राइब किया वो बहुत ही बढ़िया डिस्क्राइब किया है नॉवल में। मार्लिन का जो फाइट था अपनी लाइफ को बचाने के लिए, वो hard to know whether our sympathies should lie with the old man और विद द मार्लिन। अब ओल्ड मैन भी गलत ही काम कर रहा था क्योंकि वो मछली को मारना चाहता था पकड़ के, तो मछली भी अपनी जान बचा रही थी। तो राइटर यहाँ पे थोड़े से कंफ्यूज हुए कि हमारी सिंपैथी किसके साथ रहनी चाहिए, ओल्ड मैन के साथ कि मार्लिन के साथ, क्योंकि दोनों ठीक ही काम कर रहे थे। ओल्ड मैन भी अपने आप को बचा रहा था, मार्लिन को मारना भी ठीक नहीं था, पर मार्लिन को नहीं मारता तो उसका काम भी नहीं होता। But as the novel progresses, the old man and the Marlin are indisputably linked because both stand for the same ideal, ideals, that is a noble struggle against destruction. तो दोनों लोग का जो टारगेट था वो सेम था दोस्तों। जैसा मैंने शुरुआती में कहा कि ओल्ड मैन भी उसको पकड़ के अपना नसीब अच्छा करना चाहता था और मार्लिन भी अपने आप को बचाकर अपने आप को बचाना चाहती थी। तो दोनों का जो struggle against the same destruction, दोनों का जो ऑब्जेक्टिव था वो सेम था। और वो ऑब्जेक्टिव क्या था? Noble struggle against destruction. तो इसने बहुत सारे लोगों को प्रेरित किया था वर्ल्ड वॉर के टाइम पे कि हम लोग डिस्ट्रक्शन ना करके अपने आप की जान बचा सकते हैं। तो दोस्तों ये छोटा सा BOOK REVIEW था, मुझे उम्मीद है आपको समझा होगा। लेसन प्रिपेयर कर सकते हैं क्योंकि आने के चांसेस रहते हैं इसके। नेक्स्ट चैप्टर हम लोग का लास्ट चैप्टर है दोस्तों, आपको समझ में भी नहीं आया होगा और हम लोग फर्स्ट चैप्टर से लास्ट चैप्टर पे पहुंच गए। तो लास्ट चैप्टर है ये हम लोग का 4.6 द गिफ्ट ऑफ मजाई। और कल हम लोग आएंगे तो फटाफट ये पढ़ लेंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।